उत्तर प्रदेश के Bahraich में आदमखोर भेड़ियों ने पैंतीस से ज्यादा गांवों में आतंक का माहौल बना दिया है। यहाँ लोग रात में चैन की नींद नहीं ले पाते हैं। रात रात भर जाकर अपने परिवार की सुरक्षा कर रहे हैं। इस बीच आतंक का पर्याय बने आदमखोर भेड़ियों को पकड़ने में जुटी वन विभाग के हाथ एक बड़ी सफलता लगी है। वन विभाग ने पांचवें भेड़िए को पकड़ लिया है। कहा जा रहा है कि अभी भी एक से दो भेड़िए आजाद घूम रहे हैं, जिन्हें भी जल्द ही पकड़ लिया जाएगा। बता दें कि इससे पहले चार भेड़ियों को पकड़ा जा चुका है। जानकारी के मुताबिक महसी इलाके में इस भेड़िए की लोकेशन सोमवार शाम को मिली थी, जिसके बाद वन विभाग की टीम ने खेत को घेर कर पिंजरे लगाए थे। साथ ही रात भर ड्रोन कैमरे से निगरानी की जा रही थी। आज सुबह भेड़िया पिंजरे में फंस गया। बता दें कि पिछले नौ दिन से भेड़िए ने कोई हमला नहीं किया है। अब तक भेड़ियों के हमले में नौ बच्चे समेत दस की मौत हो चुकी है, जबकि पचास से अधिक लोग घायल हुए हैं। मुख्य वन संरक्षक रेणु सिंह ने बताया कि सिसैया क्षेत्र में पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है। उन्होंने बताया कि कल इसी इलाके में इस भेड़िए ने एक बकरी को शिकार बनाया था। इसके बाद पदचिन्ह के मुताबिक हमने प्लान बनाया, क्योंकि हमें पता था कि शिकार भेड़िया अपने मांद की तरफ जरूर आएगा। यही हमारी रणनीति थी। ये भेड़िया थर्मल ड्रोन को देखते ही फरार हो जा रहा था। ये काफी चालाक हो चुका था, इसलिए हमने थर्मल ड्रोन का इस्तेमाल बंद कर घेराबंदी की। इसके बाद ये सफलता हाथ लगी है। मुख्य वन संरक्षक ने बताया कि अब एक और भेड़िया बचा है, जिसे भी जल्द पकड़ लिया जाएगा। इस मामले में डी एफ ओ अजीत प्रताप सिंह का भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि हमने पांचवा भेड़िया पकड़ लिया है, एक बचा है, हम उस भेड़िए को भी जल्द पकड़ लेंगे। हम हर दिन बचे हुए भेड़ियों को पकड़ने की पूरी कोशिश कर रहे हैं।
देखिए, पांचवा भेड़िया पकड़ा गया है। हमने छः पकड़ने की बात कही गई थी, उसमें से पांच पकड़ लिए हैं। एक अभी भी फरार है, भगा हुआ है और उसको भी हम जल्द ही पकड़ लेंगे। जब हमारा सही टाइम आएगा, उसका ख़राब टाइम आएगा, तभी पकड़ पाएंगे। प्रयास तो लोग हम डेली कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट कर रहे हैं। हमारी ये टीम है जो है, कुछ यहाँ पर हमने कुछ किराए पर लोगों को रखा है जो यहाँ पर हमारी सामान ले आने ले जाने में और तमाम तरीके से मदद करते हैं।
इसमें अभी ये जो है इसको कवर्ड करके रखा गया, इसको कहाँ?
इसको कवर करके रखा गया है। अभी हमारे chief wild life warden sir इसको इस निर्णय लेंगे कि ये कहाँ जाएगा।
हम्म। अच्छा सर, दूसरी चीज़ ये है, क्या ये कौन सा भेड़िया? एक कहा जाता था एक लंगड़ा भेड़िया, एक अल्फा है।
ये लंगड़ा नहीं है, ये सही सलामत है, कोई दिक्कत नहीं इसको।
हाँ, अच्छा, तो माना जाए कि अभी तक जितने घटनाओं को यही अंजाम दे रहा था क्या?
देखिए, मैं शुरू से ही बोलता आया हूँ कि ग्रुप में काम करते थे और आ, एक एक कम होते गए, लेकिन इनकी आदतें ख़राब हो गई थी। आदमी के बच्चों को शिकार करने का इनकी आदतें ख़राब थी। ये जब तक ये सभी छह पकड़े नहीं जाते तब तक आ, समस्या ये बनी रहेगी।
तो अभी छठा नहीं है जैसे पकड़ा गया, तो क्या उसकी जैसे कोई समस्या होगी जो लंगड़ा भेड़िया है? क्योंकि आप लोग तो इतने वक्त से लगे हैं, क्या वो कोई शिकार करता था कि नहीं करता था?
छठा देखिए, छठा भी जिसके मुंह में जो जो आदमखोर हो गया वो आज नहीं तो कल प्रयास कर सकता है। तो इसके पहले कि वो प्रयास करे अगला, हम उसके पहले ही उसको पकड़ के हम जो है जू में भेज देना चाहते हैं।
तो बीते कुछ दिनों से Bahraich में भेड़ियों ने आतंक मचा रखा था। हाल ही में भेड़िए ने एक पांच साल की बच्ची पर हमला किया था, जिसमें बच्ची घायल हो गई थी। बच्चे को इलाज के लिए सी एच सी महसी भेजा गया था। Bahraich के बाद सीतापुर में भी भेड़िए के हमले से लोगों में दहशत फैल गई थी। हाल ही में सीतापुर में छह लोगों पर भेड़िए ने हमला किया था। इनमें से एक वृद्ध महिला की मौत हो गई, जबकि अन्य पांच लोग घायल हो गए। घायलों में चार बच्चे भी शामिल थे। मामला सदरपुर इलाके का था। Bahraich में भेड़ियों के हमले में सात लोगों की मौत की खबर सामने आई थी। पैंतीस से ज्यादा गांवों में भेड़िए के डर से लोग चैन की नींद नहीं सो पा रहे थे। लोगों का दावा है कि एक दर्जन के करीब भेड़िए गांव में घूम रहे हैं। हालांकि वन विभाग इनकी संख्या कम बता रहा था।